हेलो फिनोलियंस, कैसे हो आप? आज आपको यहाँ पे इंस्टीट्यूट ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर इंस्टीट्यूट से आपको कॉल आएगा। आपको वेरिफिकेशन के लिए, एप्लीकेशन में वेरिफिकेशन के लिए कॉल आएगा। एक ही दिन में सारे बच्चे, अभी जो कई सारे हमारे स्टूडेंट्स हैं, एक ही दिन में हम सबको एप्लीकेशन में ज्वाइन नहीं कर सकते, इसलिए कल भी आपका लेक्चर रुकेगा नहीं, कल भी हम यूट्यूब पे ही डालने वाले हैं। मगर जो स्टूडेंट्स को कॉल आ जाता है और वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पे वेरीफाई कर दे, आपको कॉल आएगा, उसके बाद आपको उसको ओटीपी देना है। और ओटीपी जब दोगे, यदि आप, आपको मैं बता दूं, ओटीपी डालने से ही एप्लीकेशन ओपन होगी। यदि ओटीपी नहीं आ रहा है फिर आपकी एप्लीकेशन नहीं ओपन होगी। सो ओटीपी आएगा कब? जब इंस्टीट्यूट से आपको एप्लीकेशन में जब लॉगिन करवाएंगे तभी आपको पहली बार में ये ओटीपी आएगा। दूसरी बात, आपको यदि लैपटॉप में देखना है, पीसी में देखना है, तब जो आपको जो स्ट्रेटेजी वाला हमारा वीडियो था ना, उसमें नीचे लिंक दी गई थी, उसमें यदि पीसी लैपटॉप में यदि ओपन करना है तब उसमें वेब लिंक ओपन करनी है। एंड्रॉयड मोबाइल यदि आपके पास है तब एंड्रॉयड मोबाइल में आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। दूसरी बात, यदि आईओएस है आपके पास, आईफोन है, तब उसमें आईओएस की एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, ठीक है। मगर पीसी, लैपटॉप या तो टैबलेट है, उसमें आपको यह वेब लिंक ओपन करनी है। उसमें मैंने केकोस्वी वाला जो केकोस्वी वाला जो मैंने ओआरजी कोड बताया ना, वो आपको एप्लीकेशन के लिए नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ वेब लिंक के लिए है। एप्लीकेशन में तो डायरेक्ट आपका नंबर डालोगे, आपको ओटीपी आ जाएगा, मगर यहाँ पे जब आपको कॉल आएगा इंस्टीट्यूट से, उसके बाद अभी आप करोगे तो नहीं उसमें ओपन होगा। इसलिए एक दो दिन जो सारे कई सारे बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं, इसलिए सबको एक एक करके यहाँ से कॉल किया जाएगा। सो एक ही दिन में वो कंप्लीट नहीं होगा, इसलिए कल भी हमारा जो लेक्चर है जि, जि, जितने दिन लगेंगे उतने दिन हम आपको यूट्यूब में, मगर जो स्टूडेंट्स यदि एप्लीकेशन में आ जाता है वो एप्लीकेशन में भी देख सकते हैं, यूट्यूब में ही देख सकते हैं। दूसरी बात बता दूं, सत्ताईस, मैक्सिमम सत्ताईस अक्टूबर तक ही आपको यूट्यूब में लेक्चर्स मिलेंगे। उसके बाद हंड्रेड परसेंट हमारे जो लेक्चर्स है वो आपको एप्लीकेशन में ही मिलेंगे, उसके बाद यूट्यूब में नहीं मिलेंगे। प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी कैसे करनी है वो एक बार यदि नहीं देखा आपने वीडियो तो फिर उसमें देख लीजिएगा। सो हम आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। और दूसरी बात, आपके जो फ्रेंड्स है, कई सारे अभी बच्चे भी हमें कॉल कर रहे हैं कि सर हमें जुड़ना है। सो फ्रेंड्स एक बार इंस्टीट्यूट पे आ जाइएगा, वहां पे आपको सारे इंफॉर्मेशन दी जाएगी, ठीक है। चलो, सबसे पहले कल हमने जो पढ़ा था, इसके अगले लेक्चर में हमने पढ़ा था ब्रिज और स्पाइरो कंपाउंड। फिर से एक बार मैं आपको रिवाइज करवा देता हूं। स्पाइरो और ब्रिज कंपाउंड जो है उस बीच, वो दोनों के बीच में डिफरेंस कौन सा रहेगा? Spiro compound as well as bridge compound, ये दोनों में डिफरेंस कौन सा रहेगा? चलो देख लीजिएगा।
यहां पे आपको मैंने कल बताया था, जो भी ब्रिज कंपाउंड का रूल्स रहेगा उससे टोटली रिवर्स स्पाइरो कंपाउंड का होगा। दोनों का जो नोमेनक्लेचर है ना वो रिवर्स है नोमेनक्लेचर। चलो ब्रिज कंपाउंड में कौन सा मैंने पढ़ाया था आपको, देख लीजिएगा। यहां पे ऐसा कोई स्ट्रक्चर दिया था आपको, यहां पे ये कॉमन एटम जो है वो ब्रिज हेड एटम कहा जाता है, ये भी कॉमन एटम है, ये भी ब्रिज हेड एटम कहा जाता है। यहां पे एक ही कॉमन एटम होता है, वहां पे दो कॉमन एटम होते हैं, ठीक है। अब इसमें नंबरिंग कहां से स्टार्ट होता है, चलो आज मैं कई सारे क्वेश्चन भी पूछूंगा आपको, मुझे कमेंट बॉक्स में इसके सारे आंसर देना है आपको। सबसे पहले मैं बता दूं, ब्रिज हेड से हम नंबरिंग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ब्रिज हेड से हम नंबरिंग स्टार्ट करेंगे। यहां पे ये जो कॉमन एटम है ना, bridge head bridge head atom मतलब ये कॉमन एटम है, वहां से स्टार्ट करेंगे, यहां से हम ऐसे स्टार्ट नहीं कर सकते। चलो इसके बाद यहां पे most bridge head to bridge head via longest chain, bridge head to bridge head जाना है आपको, लॉन्गेस्ट चेन से जाना है। चलो यहां पे वन दे दिया, अब यहां पे लॉन्ग चेन में जाना है आपको फोर, यहां पे फाइव, यहां पे सिक्स, यहां पे सेवन और यहां पे eight. Most bridge head to bridge head via longest chain. यहां पे देख लीजिएगा, कॉमन एटम को नहीं देना है वन नंबर। यहां पे लॉन्ग चेन सिलेक्शन किया था उसका रिवर्स यहां पे शॉर्ट चेन सिलेक्शन करना है। चलो शॉर्ट चेन इस तरफ फोर कार्बन की है, इस तरफ थी थ्री कार्बन की, इसलिए शॉर्ट चेन यहां पे रहेगी। अब वन नंबर कहां पे देना है, adjacent atom with respect to common atom. आपको adjacent atom with respect to common atom मतलब इसके पास वाला जो एटम है इसको भी दे सकते हो आप, यहां पे इसके पास जो है इसको भी दे सकते हो आप, दोनों में से किसी को भी दे सकते हो आप वन नंबर। मान लो यहां पे मैंने वन नंबर दे दिया, तब दो नंबर यहां पे आएगा, तीन नंबर यहां पे आएगा, चार नंबर ये कॉमन एटम को आएगा। अब फाइव ऊपर भी जा सकता हो, नीचे भी जा सकते हो, ऐसा कोई रूल्स नहीं है कि भैया आपको ऐसे ही एट होना करना ही है, ऐसा रूल्स नहीं है। इसके साथ तो ये भी जुड़ा हुआ है, इसके साथ तो ये भी जुड़ा हुआ है, इसलिए यहां पे फाइव दे सकता हूं, या तो यहां पे भी फाइव दे सकता हूं, यहां पे सिक्स, यहां पे सेवन, यहां पे एट। जब सब्स्टिट्यूशन आ जाता है तब ही हमें देखना है कहां पे नंबर देनी है हमें, ठीक है। चलो इसका जो नोमेनक्लेचर है आपको पता ही है, आगे लिखना है स्पाइरो। सबसे पहले यहां पे थ्री, यहां पे थ्री एटम है, यहां पे फोर एटम है, थ्री फोर, और टोटल नंबर्स ऑफ एटम यहां पे एट है, इसलिए यहां पे ऑक्टेन नंबर, ऑक्टेन दिया जाएगा। चलो यहां पे देख लीजिएगा, जो ब्रिज में होता है वो स्पाइरो में नहीं होता है, जो स्पाइरो में होता है वो ब्रिज में नहीं होता है। यहां पे दिया जाएगा बाईसाइक्लो, यहां पे maximum number of carbon chain three carbon की है, थ्री एटम्स की है, यहां पे दो एटम्स की है, यहां पे वन एटम्स की है, और टोटल नंबर्स ऑफ एटम एट है। एट के लिए ऑक्टेन वर्ड यूज किया जाएगा, एट के लिए ऑक्टेन वर्ड यूज किया जाएगा।
यहां पे देख लीजिएगा इंक्रीजिंग ऑर्डर है, यहां पे डिक्रीजिंग, यहां पे डिक्रीजिंग में लिखना है, यहां पे इंक्रीजिंग में लिखना है। और कल हमने यह भी देख लिया था कि यदि यहां पे ब्लैंक दे दी तब कैसे निकालनी है blank, three plus four plus one, one जो यहां पे है ये कॉमन एटम है, ये जो है कौन सा रहेगा, कॉमन एटम रहेगा ये। और फोर प्लस थ्री मतलब सेवन, सेवन प्लस वन ये एट आंसर रहेगा। यहां पे three plus two plus one plus two जो है कॉमन एटम के है, टोटल नंबर्स ऑफ एटम आएंगे एट, मतलब यहां पे ऑक्टेन रहेगा। ठीक है, चलो ब्रिज के कई सारे एग्जाम्पल जो मैंने आपको कराए थे और भी आज कराऊंगा मैं। यहां पे सबसे पहले स्पाइरो और ब्रिज का आपको रूल्स तो पता ही चल गए भैया कैसे हमें। यहां पे मैंने लिखा था भैया कि यहां पे first number bridge head get gets first priority, यहां पे adjacent atom with respect to common atom gets first priority. Here long chain selection, here short chain selection. अब कई सारे मैं एग्जाम्पल दूंगा आपको, अब तो आपको दोनों के कंसेप्ट पता चल गए। चलो स्पाइरो में सबसे पहले स्टार्ट करेगा। अब मैं मिक्स कराऊंगा आपको, जो भी कराऊंगा मैं मिक्स कराऊंगा, दोनों के क्वेश्चन आपको याद होना चाहिए, दोनों के रूल्स आपको याद होना चाहिए। चलो मान लो ऐसा कुछ दे दिया आपको, इसको तो पता ही होगा आपको क्या कहते हैं। चलो ये जो है क्या है, फोर्टीन जनवरी, फोर्टीन जनवरी काइट है ना, मकर संक्रांति, ऐसा नहीं है स्पाइरो कंपाउंड है। जब आप काइट फ्लाई कर रहे हो तब सोचिएगा ये स्पाइरो कंपाउंड है, उसका नोमेनक्लेचर करते जाइएगा साथ साथ में। चलो देख लीजिएगा यहां पे ये कॉमन एटम है, अरे सुन रहे हो ना आप, ये तो कॉमन एटम हो गया। अब नंबरिंग कहां पे देनी है, नंबरिंग आपको स्पाइरो कंपाउंड है इसलिए आपको नंबरिंग शॉर्ट चेन में देनी है। चलो शॉर्ट चेन कहां पे है, यहां पे वन टू थ्री कार्बन की चेन है, यहां पे टू कार्बन की। Adjacent atom with respect to common common atom के पास वाला जो है यहां पे वन नंबर दे दिया जाएगा, यहां पे टू नंबर, यहां पे थ्री, इस तरफ भी जा सकते हो, इस तरफ भी जा सकते हो, फोर, यहां पे फाइव, यहां पे सिक्स। अब इसका जो नोमेनक्लेचर रहेगा वो स्पाइरो। सबसे पहले शॉर्ट चेन सिलेक्शन करनी है। शॉर्ट चेन में कौन सा है, यहां पे दो कार्बन है इसलिए टू, यहां पे तीन कार्बन है इसलिए थ्री, स्पाइरो टू थ्री। इसको स्पीरो मत बोलिएगा। आज एक स्टूडेंट्स का मुझे कॉल आएगा, सर वो स्पीरो कंपाउंड है, उसमें आप एग्जाम्पल कराओगे कि नहीं? मैंने पहले उसको बोला कि ये स्पीरो नहीं बोला जाता, इसको स्पाइरो कंपाउंड बोला जाता है, स्पीरो मत बोलिएगा प्लीज। जो भी आप स्टूडेंट सीख सीख के आए हैं कि स्पीरो कंपाउंड, स्पीरो नहीं है, स्पाइरो कंपाउंड है। चलो स्पाइरो, यहां पे दो एटम है, यहां पे तीन एटम है, two three, total numbers of atom six है, इसलिए सिक्स को कहा जाएगा हेक्सेन, सिक्स को सिक्स को कहा जाता है हेक्सेन। ठीक है, चलो और एक एग्जांपल मैं देता हूं आपको, देख लीजिएगा यहां पे।
मान लो कुछ आपको ऐसा दिया गया, चलो जिस चीज को पता है मुझे इसका आंसर दे दीजिएगा, इसका पूरा आंसर मुझे बता दीजिएगा, इसका सही आंसर कौन सा रहेगा। यहां पे ये जो है कॉमन एटम है, इसका सही आंसर कमेंट बॉक्स में मुझे आंसर दे दीजिएगा। चलो सबसे पहले नंबरिंग जहां से स्टार्ट की जाएगी वो यहां पे जो शॉर्ट चेन है उसमें स्टार्ट किया जाएगा 1 नंबर, यहां पे 2 नंबर, यहां पे 3 नंबर, यहां पे 4, 5, 6, 7, 8, 9 एंड 10। ठीक है, अब ये जो कंपाउंड है वो स्पाइरो कंपाउंड है, इसलिए स्पाइरो, स्पाइरो या तो स्पीरो कौन सा बोला जाता है, स्पाइरो कंपाउंड है। अब यहां पे स्पाइरो, इसमें 4 नंबर्स ऑफ कार्बन एटम है, here 5 numbers of carbon atom, spiro 4 5, total numbers of atom is 10। 10 के लिए यूज किया जाएगा डेकेन, 10 के लिए यूज किया जाएगा डेकेन यूज किया जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट एग्जांपल, इसको सबसे पहले पॉज करके लिख लीजिएगा। नेक्स्ट एग्जांपल आपको देता हूं मैं। मान लो कुछ आपको ऐसा दिया गया है, यहां पे ये जो है स्पाइरो कंपाउंड हो गया, दोनों के बीच में कॉमन एटम एक ही है। यहां पे दिया गया है कार्बोनिल, यहां पे मान लो दिया गया है आपको ब्रोमीन। सबसे पहले मैं बता दूं इसका रूल चेंज नहीं होगा। हम एलिफेटिक एरोमेटिक उसमें क्या देखते हैं, किंग कौन है वो देखते हैं हम। मोर देन 1 यदि फंक्शनल ग्रुप दिया गया है तब उसमें से कौन सा जो है वो किंग है वो सिलेक्शन करते हैं हम। किंग मतलब वो, अ, जो किंग का रूल्स पता नहीं है, सबसे पहले आगे के 2 लेक्चर देख लीजिएगा, उसके बाद ये देखिएगा। सो फ्रेंड्स आपको बता दूं मैं, एसाइक्लिक कंपाउंड या तो एरोमेटिक कंपाउंड वो बात है तब वो अलग बात है, उसमें सबसे पहले किंग देखते हैं। इसमें हम सबसे पहले किंग नहीं देख रहे, किंग देखना ही है मगर बाद में देखना है। पहले क्या देखना है, पहले तो स्पाइरो एटम को देखना है। मैं स्पाइरो एटम जो है ना, ये जो कॉमन एटम है दोनों के रिंग, दोनों रिंग के बीच में कॉमन एटम है, उसको उसके पास वाला एटम को 1 नंबर दिया जाएगा। Adjacent atom gets first priority but in short chain. Short chain में आपको फर्स्ट नंबर देना है, ये तो फिक्स हो गया। चलो अब ये दोनों में आपको पता ही है भैया ये किंग है, फिर भी ये किंग है, फिर भी उसको नंबरिंग नहीं दी जाए, दिया जाएगा। कहां पे नंबरिंग दिया जाएगा देख लीजिएगा, ये जो है कॉमन एटम है, इसके पास वाला ये शॉर्ट चेन में 1 नंबर यहां पे दे सकते हो आप, यहां पे दे सकते हो, मगर यदि सब्स्टिट्यूशन आ जाता है तब कहीं पे भी आप नंबर नहीं दे सकते हो, फिक्स हो जाता है। मिनिमम नंबर पे आना चाहिए ये ग्रुप। यदि यहां से दे दिया तब थर्ड नंबर पे आएगा, यहां से दिया 2 3, इसके बाद यहां पे फोर। अब यहां पे आप नीचे नहीं जा सकते हो क्योंकि वहां पे सब्स्टिट्यूशन नहीं है। अब यदि इस तरफ गए तो फिर फाइव सिक्स सेवन एट नंबर पे आएगा, इसलिए आपको बता दूं मैं यहां पे फाइव, यहां पे सिक्स, यहां पे सेवन और यहां पे एट। अब इसका जो नोमेनक्लेचर किया जाएगा वन ब्रोमो, वन ब्रोमो, ठीक है, उसके बाद स्पाइरो, वन ब्रोमो, उसके बाद स्पाइरो। यहां पे इसमें थ्री कार्बन एटम है, इसमें फोर नंबर्स ऑफ एटम है और टोटल नंबर्स ऑफ एटम देख लीजिएगा एट, एट के लिए ऑक्टेन कहा जाएगा और लास्ट में फाइव नंबर पे किंग है, इसलिए फाइव का ऑन दिया जाएगा। इसके पहले वाले, अ, जो, अ, मैंने एक बाइसाइक्लो का कराया था ना, उसमें यहां पे ऑक्टेन आता था, वो यदि यहां पे नहीं लिखा हुआ ना फिर भी आपको इतना कॉन्फिडेंस, चलो मैं ये भूल गया मान लो, यदि मैंने ये नहीं लिखा फिर भी आपको कॉन्फिडेंस इतना होना चाहिए कि सर यहां पे ये ऑक्टेन लिखना है हमें, इतना कॉन्फिडेंस, क्योंकि ऑक्टेन आएगा ही, क्योंकि टोटल नंबर्स ऑफ एटम है, बाद में लिखना है, स्क्वायर ब्रैकेट के बाद में टोटल नंबर्स ऑफ एटम लिखना है, लिखना है, लिखना ही आपको, ठीक है। और यहां पे फाइव ऑन, जो किंग जहां पे है उसका नंबरिंग लिखना है, ठीक है। सो यहां पे फ्रेंड्स देख लीजिएगा, ये किंग है फिर भी फिफ्थ नंबर पे आया, इसलिए आपको समझ जाना चाहिए यदि आप किंग हो, यदि गुड पोजीशन पे नहीं बैठे हो फिर आपका नंबर भी लास्ट में आएगा। यदि नंबरिंग अच्छी करनी है, आपका स्कोर अच्छा करना है तो जहां पे बैठना है वहां पे ही बैठिएगा। देख लीजिएगा यहां पे कार्बोनिल है, मान लो यहां पे ब्रोमीन है। अब सबसे पहला रूल्स तो आपको पता ही होना चाहिए, सबसे पहले आपको नंबरिंग कहां पे देनी है, शॉर्ट चेन में नंबरिंग देनी है। स्पाइरो का भैया क्लियर रहेगा, आपको शॉर्ट चेन में ही नंबरिंग देना है। चलो शॉर्ट चेन तो यहां पे ही है। अब दूसरी बात, इसमें तो भैया ये किंग खुद ही शॉर्ट चेन में है, इसलिए उसको तो प्रायोरिटी देनी ही पड़ेगी हमें। वन नंबर यहां पे नहीं दे सकती, यदि यहां से दिया तब थर्ड नंबर पे आएगा, यदि यहां से दिया तब वो फर्स्ट नंबर आएगा। सो यहां पे फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ, ये फिफ्थ, ये सिक्स, ये सेवन और ये एट। अब फिफ्थ नंबर पे ब्रोमो है, इसलिए फाइव ब्रोमो, फाइव ब्रोमो। उसके बाद ये जो कंपाउंड है स्पाइरो, अब इसमें थ्री नंबर्स ऑफ एटम है। आप सुन रहे हो ना भैया, पूरा कंसंट्रेशन के साथ पढ़िएगा। और आप प्लीज मुझे जो भी स्टूडेंट्स मेरे लेक्चर्स पढ़ रहे हैं, आपका पूरा शेड्यूल मुझे व्हाट्सएप नंबर पे आना चाहिए। आपको व्हाट्सएप नंबर पता ही है मेरा, वो स्ट्रेटेजी वाला लेक्चर में मैंने दे ही दिया आपको। सो मेरे व्हाट्सएप पे आप कितना पढ़ रहे हो, पूरा का पूरा दिन आप कितना पढ़ रहे हो वो मुझे आपको बताना है, ठीक है। चलो स्पाइरो, यहां पे नंबर्स ऑफ एटम तीन है, यहां पे नंबर्स ऑफ एटम चार है और टोटल नंबर्स ऑफ एटम एट है, इसलिए ऑक्टेन। और किंग जो बैठा है वन नंबर पे बैठा है, इसलिए one on, one on, one number पे बैठा हुआ इसलिए वन ऑन आपको देना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट एग्जांपल, आपको इसका सॉल्यूशन मुझे देना है, इसका सही आंसर जो है वो कौन सा रहेगा। चलो आपको इसका सही आंसर मुझे देना है, इसका सही आंसर कौन सा रहेगा। यहां पे मान लो आपको दिया गया है ब्रोमीन, यहां पे मान लो दिया गया आपको OH, ठीक है। चलो इसका सही आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दे दीजिएगा, आंसर दे दीजिएगा, इसका जो सही आंसर है वो कौन सा रहेगा। अब पॉज करने के बाद ही देखिएगा भैया, ये, ये तो है कॉमन एटम। सबसे पहली बात हमें शॉर्ट चेन देखनी है, कहां से नंबरिंग दिया जाएगा। इसमें किंग भैया एक ही है, अब ये किंग है, फिर हमें इसको नहीं देखना है कि इसके बाद कौन आता है, किंग एक ही रहेगा, बाकी के जो फंक्शनल ग्रुप बचे हुए वो नहीं देखना। दूसरी बात, अभी आईयूपैक जो है ना, आईयूपैक, इसके बाद जो हम एलिफेटिक एरोमेटिक के आईयूपैक पढ़ेंगे ना, उसके बाद आपको 100% क्लियर हो जाएगा कि इसमें आपको सोल्व कैसे करना है, ये 100% क्लियर हो जाएगा आईयूपैक कैसे किया जाता है वो। अभी तो हम ब्रिज और स्पायरो का पढ़ रहे हैं, इन डिटेल में हम पढ़ेंगे, एक एक फंक्शनल ग्रुप पढ़ेंगे, कार्बोक्सिलिक एसिड कौन सा है, नोमेनक्लेचर क्या है, उसका सफिक्स क्या है, प्रीफिक्स क्या है, एनहाइड्राइड पढ़ेंगे हम, सारे जो फंक्शनल ग्रुप है वो हम पढ़ेंगे, उसके बाद आपको क्लियर कट हो जाएगा, ठीक है। देख लीजिएगा यहाँ पे इसका आपको नोमेनक्लेचर ये कमेंट बॉक्स में देना ही है। 1 नंबर यहाँ पे आएगा क्योंकि शॉर्ट चेन है, 2 नंबर यहाँ पे रहेगा, 3 नंबर यहाँ पे रहेगा, 4 नंबर यहाँ पे रहेगा, 5 नंबर यहाँ पे। अब यहाँ पे नहीं जा सकते हो आप, क्योंकि यदि यहां से गया तो ज्यादा नंबर आ जाएगा, आपको मिनिमम नंबर लिस्ट नंबर चाहिए। यहाँ पे 7, यहाँ पे 8, यहाँ पे 9, यहाँ पे 10, अल्फाबेट वाइज 1 ब्रोमो, उसके बाद आएगा 2 हाइड्रोक्सी, 1 ब्रोमो 2 हाइड्रोक्सी, उसके बाद ये स्पाइरो कंपाउंड है इसलिए स्पाइरो। यहां पे नंबर्स ऑफ एटम कितने रह गए, 4 एटम्स इंक्रीजिंग में देने हैं। यहां पर कितने नंबर्स ऑफ एटम रह गए, 5 एटम्स, 4 5। उसके बाद यहां पे टोटल नंबर्स ऑफ एटम लिखना है, टोटल नंबर्स ऑफ एटम है डेकेन, और 7 नंबर पे जो ऑन रहेगा, 7 नंबर पे किंग रहेगा इसके, इसलिए यहां पे 7 ऑन देना है हमें, ठीक है। चलो दूसरी बात, इसको पॉज करके लिख लीजिएगा, मैं आपको मिक्स में दूंगा, आपको पहचानना है सबसे पहले तो ये स्पाइरो है या तो ब्रिज है। सबसे पहले आपको पहचानना है ये स्पाइरो कंपाउंड है या तो ब्रिज कंपाउंड है, वो पहले आइडेंटिफाई कीजिएगा। मान लो कुछ आपको ऐसा दिया गया, देख लीजिएगा यहां पे मान लो कोई ऐसा स्ट्रक्चर है, सबसे पहले तो आपको पहचानना है ये स्पाइरो कंपाउंड है या तो ब्रिज कंपाउंड है, मतलब बाइसाइक्लो कंपाउंड है। देख लीजिएगा दो साइकिल है, दो साइकिल के बीच में दो कॉमन एटम है, दो साइकिल के बीच में दो कॉमन एटम है, इसलिए ये तो भैया पहले तो स्पाइरो नहीं है, ये बाइसाइक्लो कंपाउंड हो गया। अब बाइसाइक्लो में नंबरिंग कहां से दी जाती है आपको ये वो अच्छी तरह से पता ही होगा, नंबरिंग दिया जाता है ब्रिज हेड को, कॉमन एटम को दिया जाता है यहां पे।
बाईसाइक्लो में सिलेक्शन कौन सा करना है, आप पूरा कंसंट्रेशन के साथ पढ़िएगा भैया, यहां पे ही देखिएगा, पूरा कंसंट्रेशन यहां पे होना चाहिए। सबसे पहले ब्रिज हेड को नंबर देना है आपको 1 नंबर, उसके बाद most bridge head to bridge head via longest chain. यहां पर लॉन्ग चेन जो है वो किस तरफ है, यहां पे लेफ्ट साइड है, यहां पे 2, यहां पे 3, यहां पे 4, यहां पे 5। सो इसका नोमेनक्लेचर किया जाएगा। यहां पे स्पाइरो नहीं है भैया, स्पाइरो थोड़ी ना है ये तो कौन सा है, बाईसाइक्लो है ये तो। अब इसमें तो डिक्रीजिंग ऑर्डर में है, इसलिए यहां पे 2 आएंगे, यहां पे 1 रहेगा। और तीसरा ये ब्रिज और ब्रिज हेड और ब्रिज हेड के बीच में कोई नंबर्स ऑफ एटम नहीं है, इसलिए यहां पे 0 लिखना है। यहां पे नंबर्स ऑफ एटम है ही नहीं, इसलिए यहां पे 0 लिखना है हमें, ठीक है। सो, यहां पे इन डिक्रीजिंग में यहां पे 2 कार्बन एटम, यहां पे 1 कार्बन एटम, इसके बीच में नंबरिंग ही नहीं है, कोई भी नंबर्स ऑफ एटम ही नहीं है, इसलिए यहां पे 0 लिखना है। और टोटल नंबर्स ऑफ एटम 5 है, 5 के लिए हमें पेंटेन वर्ड यूज करना है, 5 के लिए पेंटेन वर्ड यूज करना है, ठीक है। चलो और एक एग्जाम्पल देख लीजिएगा। मान लो कुछ ऐसा दिया गया आपको यहां पे, इसका नोमेनक्लेचर करना है हमें। सबसे पहले ये तो कंपाउंड आपको पहचानना होगा, ये ब्रिज है या तो स्पाइरो है, दोनों के बीच में 2 कार्बन एटम है, कॉमन एटम है, 2 कॉमन एटम है, इसलिए इसको सबसे पहले तो बाइसाइक्लो कंपाउंड कहा जाएगा। अब नंबरिंग कहां से स्टार्ट होगी, ब्रिज हेड से स्टार्ट होगी नंबरिंग। चलो ब्रिज हेड को दे दिया हमने, ठीक है। उसके बाद most bridge head to bridge head via longest chain, longest chain selection करना हमें। 1, यहां पे 2, यहां पे 3, यहां पे 4, यहां पे 5, यहां पे 6, उसके बाद 7 8 9। अब इसमें देख लीजिएगा कहां पे आपको नंबरिंग देनी है, वो तो आपको अच्छी तरह से पता है। अब यह कंपाउंड बाइसाइक्लो है, इसलिए बाइसाइक्लो, इसमें नंबर्स ऑफ एटम 4 है, इसमें नंबर्स ऑफ एटम 3 है, 4 3, टोटल नंबर्स ऑफ एटम देख लीजिएगा। और यहां पे अभी ये खत्म नहीं हुआ, टोटल नंबर्स ऑफ एटम 9 है, मगर बाइसाइक्लो है, 2 कॉमन एटम है, इसलिए 2 कॉमन एटम मतलब 2 ब्रिज हेड है, 2 ब्रिज हेड आपको यहां पे लिखना ही होगा। इसके बाद ये दोनों के बीच में नंबर्स ऑफ कार्बन एटम है ही नहीं, नंबर्स ऑफ एटम ही नहीं है, नंबर्स ऑफ एटम नहीं है, इसलिए यहां पे 0 लिखना आपको। और टोटल नंबर्स ऑफ एटम 9 है, इसलिए यहां पे नॉन एन वर्ड यूज करना है आपको। यहां पे 0 लिखना होगा, लिखना होगा, लिखना ही होगा, क्योंकि ये दोनों के बीच में कोई एटम ही नहीं है, इसलिए आपको 0 लिखना होगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट एग्जांपल देख लीजिएगा। मान लो कोई ऐसा एग्जांपल आपको दिया गया है, यहां पे आपको दिया गया है 5 मेंबर रिंग, ठीक है, यहां पे आपको दिया गया फाइव मेंबर रिंग, यहां पे आपको दिया गया फोर मेंबर रिंग। ये जो, ये जो भैया है कौन सा हो गया, ये तो हो गया स्पाइरो कंपाउंड हो गया, ये, ये हो गया स्पाइरो कंपाउंड हो गया। अब यहां पे डबल बॉन्ड दिया गया है आपको, यहां पे डबल बॉन्ड दिया गया है। नंबरिंग कहां से स्टार्ट करनी है, नंबरिंग आपको अच्छी तरह से पता ही है। ये कॉमन एटम के पास वाले एटम से यहाँ पे वन, यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट, ठीक है। इसको कहा जाएगा, सबसे पहले देख लीजिएगा, ये है स्पाइरो, इसलिए स्पाइरो, स्पाइरो। अब इसमें नंबर्स ऑफ एटम कितने हैं, तीन है। इसमें नंबर्स ऑफ एटम कितने हैं, फोर है। अब यहां पे कॉमन एटम एक ही है, इसलिए यहां पे एक ही आएगा, यहां पे ऐसा जीरो वाला कुछ नहीं आएगा, इसमें जीरो वर्ड आता ही नहीं है। टोटल नंबर्स ऑफ एटम देख लीजिए कि कितने हैं, एट है। एट के लिए ऑक्टेन, यहां पे हमें ऑक्टीन नहीं लिखना है, ऑक्टीन नहीं लिखना है, यहां पे हमें ऑक्टेन ही लिखना है। मगर दूसरी बात बता दो भैया, यहां पे ऑक्टेन मतलब ऑक्ट प्लस एन, एन मतलब ये तो एल्केन हो गया, इसलिए हमें पूरा का पूरा ऑक्टेन नहीं लिखना है, इसका एन निकाल के इसका इन डालना है, इसलिए इसको कहा जाएगा, देख लीजिएगा, इसको कहा जाएगा ऑक्ट। यहां पे आपको लिखना है ऑक्ट, और वन नंबर पे इन है इसलिए वन इन, ऑक्ट वन इन, ऐसा इसका नोमेनक्लेचर किया जाता है। सो आई होप कि अभी आपको समझ में आ गया होगा। और कई सारे एग्जाम्पल देखते हैं, देख लीजिएगा। मान लो ऐसा कुछ आपको दे दिया है, यहां पे देख लीजिएगा, ऐसा कोई स्ट्रक्चर आपको दिया गया है, इसका चलो नोमेनक्लेचर करना है आपको। यहां पे ये और यहां पे ये दोनों के बीच में कॉमन एटम यह है। अब वन नंबर तो आपको कॉमन एटम को ही देना है। वन नंबर कॉमन एटम को देने के बाद आपको लॉन्ग चेन सिलेक्शन करनी है। लॉन्ग चेन सिलेक्शन में यहां पे दो नंबर, यहां पे तीन नंबर, यहां पे चार नंबर, यहां पे फाइव, यहां पे सिक्स, यहां पे सेवन। अब ये दो है इसलिए बाईसाइक्लो, दो साइकिल है इसलिए बाईसाइक्लो। यहां पे टोटल नंबर ऑफ एटम तीन है, यहां पे टोटल नंबर ऑफ एटम दो है, मगर यहां पे ऐसे कोई नहीं है इसलिए ब्रैकेट कर दिया ना, फिर तो आप गए। इसलिए हमें ब्रैकेट नहीं करना है, क्या करना है, दो कॉमन एटम है इसलिए दो कॉमन एटम तो लिखना ही हमें। फिर इसके बीच में कुछ नहीं है तो कुछ नहीं है तो फिर क्या लिखना है, जीरो नहीं है फिर भी जीरो लिखना ही होगा आपको। और टोटल नंबर ऑफ एटम सेवन है, सेवन के लिए हेप्टेन वर्ड यूज किया जाता है, सेवन के लिए हेप्टेन वर्ड यूज किया जाएगा, ठीक है। सो फ्रेंड्स आपको यह समझ में आना चाहिए। अब next hetero bridge, hetero bridge compound. अब इसमें क्या करना है देख लीजिएगा, हिट्रो ब्रिज कंपाउंड में क्या करना है, हिट्रो ब्रिज कंपाउंड का नोमेनक्लेचर कैसे किया जाता है देख लीजिएगा। मान लो दो साइकिल है हमारे पास, चलो मैं आ, कुछ इस तरीके की साइकिल ड्रॉ करता हूं, यहां पे देख लीजिएगा, ऐसे ही हमारे पास हिट्रो ब्रिज है कोई, पूरा कंसंट्रेशन के साथ बढ़ेगा। अब हिट्रो ब्रिज का नोमेनक्लेचर कैसे किया जाता है, सबसे पहले मैं बता दूं आपको, यहाँ पे दो साइकिल है, इसलिए आपको वन नंबर किसको देना है, वन नंबर फिक्स है, ये कॉमन एटम को ही देना है, वन नंबर इसको ही देना है। अब लॉन्ग चेन, इस तरफ भी लॉन्ग चेन, इस तरफ भी लॉन्ग चेन, दोनों सेम ही है। टू, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे फोर, यहाँ पे फाइव, यहाँ पे सिक्स, और लास्ट में ये वाला आइटम सेवन नंबर पे है। आपको पता है लॉन्ग चेन ये है, उसके बाद ये दोनों सेम ही है, इसलिए किसी भी साइड जा सकते हो, और लास्ट में ये आएगी। सेवन नंबर पे ऑक्सीजन है, इसलिए इसको कहा जाएगा सेवन ऑक्सा। सेवन नंबर पे ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन को कहा जाएगा ऑक्सा। बोरोन यदि होता तब उसको कहा जाता है बोरा, नाइट्रोजन होता है तब उसको कहा जाता है एजा। फिर से ऑक्सीजन के लिए ऑक्सा, नाइट्रोजन के लिए एजा और बोरोन, बोरोन के लिए बोरा, वो तीन दिए जाएगा यदि आपको। और सेवन नंबर पे ऑक्सा है, इसलिए सेवन ऑक्सा। उसके बाद पूरा कंसंट्रेशन के साथ पड़ेगा भैया, यह बहुत इंपॉर्टेंट है, हिट्रो ब्रिज लास्ट टॉपिक है हमारा ब्रिज कंपाउंड का। सेवन नंबर पे ऑक्सा है, बाईसाइक्लो, यहां पे टोटल नंबर्स ऑफ एटम, हमें कार्बन नहीं कैलकुलेट करना है, यह अब आपको समझ में आएगा पूरा कंसेप्ट इसका। एक्चुअल में नंबर्स ऑफ कार्बन एटम नहीं कैलकुलेट करना है, हमें नंबर्स ऑफ एटम कैलकुलेट करना है। फिर से समझ में आ रहा है मैं क्या कर रहा हूं? नंबर्स ऑफ कार्बन एटम मत सोचिएगा, numbers of atom, numbers of atom, carbon atom में सिर्फ कार्बन आता है, मगर नंबर ऑफ एटम्स में कोई भी एटम क्यों ना हो वो सब आ जाते हैं। चलो यहां पे दो एटम है, इसके बाद यहां पे भी दो एटम है और यहां पे एक एटम है, ठीक है। यहां पे सेवन ऑक्सा लिखा है, फिर भी यहां पे जितने नंबर्स ऑफ एटम है वो लिखना है हमें। कार्बन एटम मत सोचिएगा, फिर से मैं बोल रहा हूं आपको कौन सा सोचना है, नंबर्स ऑफ एटम सोचना है। ऑक्सीजन वो खुद एक एटम ही है, इसलिए यहां पे वन लिखना है हमें, टू टू वन, और टोटल नंबर्स ऑफ सेवन एटम है, टोटल नंबर्स ऑफ सेवन एटम है, इसलिए यहां पे हेप्टेन लिखना है। आपको बता दूं एग्जाम में एक ऑप्शन हेक्सेन दिया होगा, आप क्या सोचोगे, ठीक है मैं बता दूं आपको, इसमें आप ऐसा कैलकुलेट करोगे, उसमें आप रोंग करके आओगे, वो मुझे पता है, यदि ये पढ़ा नहीं है तो, यदि पढ़ा है फिर आपको पता चल जाएगा हमें क्या कौन सा ऑप्शन ठीक लगाना है। इसमें total numbers of carbon atom six है, मगर यहां पे जो है वो कार्बन एटम के हिसाब से नहीं लिखना हमें, यहां पे जो लिखना है वो नंबर्स ऑफ एटम के हिसाब से। यहां पे कार्बन सिक्स है मगर ऑक्सीजन भी है ना एक, नंबर्स ऑफ एटम सेवन है, इसलिए सेवन के हिसाब से यहां पे हेप्टेन लिखना हमें, सेवन के हिसाब से यहां पे हमें हेप्टेन ही लिखना है हमें। सो फ्रेंड्स ठीक है, आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। Seven oxa bicyclo two two one heptane. चलो इसको पॉज करके लिख लीजिएगा, नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लीजिएगा। मान लो यहां पे कोई आपको ऐसा कोई स्ट्रक्चर दिया गया है, देख लीजिएगा, यहाँ पे NH दिया गया है, यहाँ पे कोई ऐसा स्ट्रक्चर दिया गया है आपको, यहाँ पे कुछ ऐसा दिया गया है। चलो देख लीजिएगा, यहाँ पे कॉमन एटम दो है, ठीक है, दो कॉमन एटम है। ब्रिज हेड को वन नंबर दिया जाएगा। अब इसको दिया जाएगा तब लॉन्ग चेन यहाँ पे है, इसको दिया जाएगा फिर भी लॉन्ग चेन यहाँ पे। यदि इस साइड से जाओगे तब नंबरिंग ज्यादा होगा, इस साइड से जाओ, जाओगे तब नंबरिंग कम होगा। फाइव सिक्स, अब बीच में भी जा सकते हो, यहां पे भी जा सकते हो, सेवन एट नाइन टेन। सबसे पहले आपको हेटेरो एटम लिखना है, सेकंड पे एजा है इसलिए टू एजा, उसके बाद बाईसाइक्लो, टू एजा बाईसाइक्लो। यहां पे numbers of atom one two three four, numbers of atom लिखना है, नंबर्स ऑफ कार्बन नहीं लिखना है आपको। टोटल नंबर्स ऑफ कार्बन तो तीन है मगर तीन नहीं लिखना है, यहाँ पे फोर लिखना है आपको, क्योंकि नाइट्रोजन भी इंक्लूड करना है यहाँ पे। इसमें है दो नंबर्स ऑफ एटम, इसमें भी दो नंबर्स ऑफ एटम, और टोटल नंबर्स ऑफ एटम टेन है। टेन के लिए यूज किया जाएगा डेकन। एक ऑप्शन यहाँ पे नॉन एन दिया जाएगा, नॉन एन नहीं लिखना है, नंबर्स ऑफ एटम में नाइट्रोजन भी इंक्लूड करना है। यहाँ पे टोटल आपको लास्ट फिगर देखना है, कौन सा लास्ट फिगर है, टेन है, टेन है इसलिए यहाँ पे डेकन लिखना है। सो ये ब्रिज हेटेरो कंपाउंड भी एक बार लिख लीजिएगा। चलो नेक्स्ट एग्जांपल, चलो ऐसा यदि आपको दिया गया, चलो ऐसा कोई कंपाउंड है, थ्री डी में देता हूं आपको, जनरली थ्री डी में नहीं देते एग्जाम में, टू डी में ही देंगे। फिर भी मान लो यहां पे ऐसा कोई स्ट्रक्चर दिया गया है, ये जो कॉमन एटम है ये भी कॉमन एटम आपको पता ही है। चलो अब आपको सबसे पहले यह पता होना ब्रिज हेड को वन नंबर दिया जाता है। चलो सबसे पहले एक काम कीजिएगा, मुझे कमेंट बॉक्स में इसका भी नोमेनक्लेचर दे दीजिएगा, उसके बाद मैं सोल्व करता हूं, इसका भी मुझे आंसर चाहिए, ठीक है। वन नंबर यहां पे, उसके बाद दो नंबर यहां पे, तीन नंबर यहां पे, चार नंबर यहां पे, पांच छह और सात। सेवन पे बोरा है इसलिए सेवन बोरा, दो साइकिल ही इसलिए बाई साइक्लो, टू यहां पे है, टू यहां पे है और वन यहां पे है। आपको वो भी कैलकुलेट करना है, ये एटम जो है वो भी कैलकुलेट करना है। One two two one, total numbers of seven है इसलिए हेप्टेन, टू टू वन हेप्टेन, ये हमारा आंसर रहेगा, ठीक है। चलो अब एक आपको मैं बता दूं, एक भैया जो आ, आप जे डबल ई NEET जैसे आती है ना, J double E NEET, JEE and NEET, वैसी ही एक प्रोफेसर की एग्जाम जो आती है national eligibility test NET, national professor के लिए होती है, ऑल इंडिया होती है। आप यहां पे मेरा नाम देख रहे हो ना, उसके ब्रैकेट में लिखा है ए I R one, वो ऐसा ही नहीं है, आप बहुत पढ़ना पड़ता है। आप भी कर सकते हो ऐसा, नीट में भी आप कर सकते हो ऐसा।
इम्पॉसिबल जैसा तो कोई है नहीं, सब कुछ पॉसिबल है। आप दो तरीके से आ सकते हो, पैसा दे के भी आ सकते हो, मेहनत करके भी आ सकते हो। आपको मेहनत करके आना है, हमें ऐसा वैसा कुछ गलत कुछ मत कीजिएगा, हमें मेहनत करके ही फर्स्ट रैंक लाना हमें, और आप जो चाहो वो पॉसिबल होगा। आप लाइफ में आपको पता ही ना, biological system as well as psychological system, psychology में जितना पॉजिटिव सोचोगे ना उतना पॉजिटिव होगा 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 ही आपका। आप नंबर्स अच्छे लेना चाहते हो, रैंक अच्छा लेना चाहते हो, आपने पॉजिटिविटी डाल दी, उसके साथ आपने मेहनत भी डाल दी आपकी, आपका रैंक पक्का है, आपका रैंक आएगा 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 ही। ठीक है, चलो यहाँ पे जैसे जेई NEET आती है वैसे एक नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट आती है, उसमें ये जो क्वेश्चन है वो पूछा गया था। चलो इसका आपको सही में आंसर देना है, इसका आंसर कौन सा होगा। स्ट्रक्चर चाहे कितना भी कॉम्प्लिकेटेड क्यों ना हो, फिर से आपको बता दूं, स्ट्रक्चर चाहे कितना भी कॉम्प्लिकेटेड क्यों ना हो, आपको तो कंसेप्ट को पकड़ के ही रखना है, आपको तो कंसेप्ट को पकड़ के ही रखना है, स्ट्रक्चर चाहे कितना भी कॉम्प्लिकेटेड क्यों ना हो। ठीक है, चलो जिस चीज को पता है इसका नोमेनक्लेचर वो मुझे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दे दीजिएगा। स्ट्रक्चर को मत देखिएगा, कंसेप्ट को देखिएगा। कंसेप्ट आपके पास है, स्ट्रक्चर की कोई भी हो आप सॉल्व कर पाओगे। चलो कमेंट बॉक्स में मुझे इसका आंसर दे दीजिएगा, इसका सही आंसर जो है कौन सा रहेगा। नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट का प्रोफेसर की एग्जाम का एक क्वेश्चन पूछा गया था। अब मैं ये क्वेश्चन इसलिए करा रहा हूं आपको, एक पहली बात बता दूं, जेई की एग्जाम है वो एनटीए वाले कंडक्ट कर रहे हैं, NEET की एग्जाम जो है वो भी एनटीए वाले कंडक्ट कर रहे हैं, वैसे नेट की एग्जाम जो है वो भी एनटीए वाले ही कंडक्ट कर रहे हैं। तीनों के जो पेपर्स निकालते हैं भैया वो कॉमन प्रोफेसर्स होते हैं। चलो अब यहां पे देख लीजिएगा, सबसे पहला नंबर ये कॉमन एटम को आएगा, उसके बाद यहां पे वन टू थ्री, यहां पे भी वन टू थ्री, इसलिए दोनों सेम है, किसी भी साइड जा सकते हो आप। मान लो यहां पे गए थ्री फोर, यहां पे फाइव, यहां पे सिक्स, यहां पे सेवन और यहां पे एट, और लास्ट में ये बचा हुआ है नाइन। सो फ्रेंड्स इसका जो नोमेनक्लेचर किया जाएगा देख लीजिएगा, नाइन नंबर पे बोरा, बोरॉन है इसलिए नाइन बोरा, उसके बाद बाईसाइक्लो, नाइन बोरा बाईसाइक्लो, यहां पे थ्री नंबर्स ऑफ एटम है, यहां पे भी थ्री नंबर्स ऑफ एटम है और ऊपर वन नंबर्स ऑफ एटम है, थ्री थ्री वन, और टोटल नंबर्स ऑफ एटम नाइन है, इसलिए इसको कहा जाएगा nonane. Nine numbers of atom इसलिए नॉनेन। एक बार देख लीजिएगा। सो फ्रेंड्स ये हमारा ब्रिज और बाइसाइक्लो कंपाउंड का नोमेनक्लेचर हो गया। दूसरी बात मैं आपको बता दूं, आज आपको ग्रुप में, आज ही आपको ग्रुप में एक सीट दी जाएगी, उसमें लास्ट में आंसर दिए होंगे आपको, मगर डायरेक्ट आंसर नहीं देखने हैं, थोड़े कॉम्प्लिकेटेड हो गए। और दूसरी बात बताऊं, ये जो क्वेश्चन आज सीट में दे रहा हूं वो नेट लेवल के हैं, आपको तो बहुत सिंपल पूछा जाता है, मगर थोड़ी सी प्रैक्टिस कीजिएगा, थोड़ा सा जोर दीजिएगा। उसमें से मैं आपको बता दूं, मैंने चार क्वेश्चन ऐसे रखे हैं कि चाहे कितना भी ट्राई क्यों ना कर लो, आपको वो समझ में नहीं आएगा, क्योंकि आपको पूरा आईयूपीएक अभी पढ़ना बाकी है। ये तो ब्रिज और स्पायरो का पढ़ा आपने, मगर जो कंटिन्यू है ना, कंटिन्यू जो प्रायोरिटी सीरीज है वो कंटिन्यू पढ़नी है आपको, वो पढ़ने के बाद ही आपको वो समझ में। इसलिए फॉर एग्जाम्पल मैंने ऐसे रखे हैं, चाहे कितनी भी कोशिश कर लो आपको वो नहीं आएगा। वो नेट के एग्जाम में पढ़ेंगे ना, वो जो प्रोफेसर के एग्जाम की प्रिपरेशन करें ना, उसको भी दिक्कत हो जाती है उसमें फिर आपके लिए, मगर वो इजी है। और दूसरी बात, वो NEET में ऐसे इतने कॉम्प्लिकेटेड नहीं पूछे जाते हैं, फिर भी क्यों करना है आपको, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको बता दूं, आपका आईक्यू में जो स्टूडेंट्स मुझे मिलते हैं, मुझे पता है भैया आईक्यू लेवल आपका इतना हाई है। कई कई स्टूडेंट जो टेंथ में 85 बोल रहे थे, मुझे 80 परसेंट, एटी टू परसेंटेज बोल रहे थे, 87 पर, कई कई स्टूडेंट्स तो 90% तक के भी थे, 92%, 93% इतने भाई। फिर आप ये क्वेश्चन तो सोल्व कर पाए, आईक्यू है आपके पास, क्वेश्चन सोल्व कर रहे हैं। यदि आपको जो मैं सीट दे रहा हूं उसमें से 5 क्वेश्चन आपको लेफ्ट होगा, 5 क्वेश्चन नहीं आएंगे, उसके बाद सारे जो क्वेश्चन यदि आपको कंप्लीट हो गए ना, समझ लीजिएगा आप रैंक ला सकते हो। सिर्फ कॉलेज ये जो एमबीबीएस का एडमिशन नहीं बोल रहा हूँ, आप रैंक ला सकते हो। यदि आपको, आपको मैंने सीट दे दी और उसमें से 5 क्वेश्चन को तो आपको लेफ्ट करना ही होगा, मगर उसके अलावा जो सारे क्वेश्चन वो यदि आपको समझ में आ गए फिर आपकी रैंक पक्की है। इथाइल मिथाइल वाला वो जो कंसेप्ट है, वो कंसेप्ट आप जो पढ़े नहीं है इसलिए वो उसमें नहीं आपको समझ में आएगा, ठीक है। वो हम जो प्रायोरिटी ऑर्डर वाला पढ़ेंगे, इसके बाद के लेक्चर आएगा प्रायोरिटी ऑर्डर वाला, उसमें आपको वो समझ में आएगा, ठीक है। जय श्री कृष्णा, जय स्वामीनारायण। नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे आप सीक्वेंस के साथ मिलेंगे हम। सबसे पहले कार्बोक्सिलिक एसिड पढ़ेंगे, उसके बाद सल्फोनिक एसिड, एनहाइड्राइड है, एस्टर है, एसिड एमाइन है, वो सारे फंक्शनल ग्रुप पढ़ेंगे। आज आपको इंस्टीट्यूट से कॉल आएगा, जो भी स्टूडेंट्स को कॉल आएगा वो एप्लीकेशन ओपन कर सकते हैं। एप्लीकेशन में ओटीपी वेरीफाई यहां से इंस्टीट्यूट से होगा, उसके बाद ही आप एप्लीकेशन ओपन कर पाओगे। उसके बाद, उसके पहले आप एप्लीकेशन जो है ओपन नहीं कर पाओगे। एक दिन में सब सारे जो स्टूडेंट्स है उसका वेरिफिकेशन नहीं पॉसिबल है, इसलिए और वीडियोस हमारे 2-3 दिन के लिए 27, चलो मैं फिक्स कर देता हूँ, 27 अक्टूबर तक हमारे यूट्यूब में वीडियोस आएंगे। उसके बाद सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेशन में ही रहेगा हमारा वीडियोस, ठीक है। थैंक यू सो मच। जय श्री कृष्ण, जय स्वामीनारायण, જય હિન્દ। મળીએ નેક્સ્ટ લેક્ચરમાં। નેક્સ્ટ લેક્ચર જોવાનું ભૂલતા નહીં। આવજો।